Hi, welcome to Y P Education Trick channel. आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। आप हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट और दोस्तों में शेयर करें। Thanks.
Positive tag words. इस वीडियो को शुरू से लेकर आप लास्ट तक देखना प्लीज़। आप अपने पंद्रह मिनट इस वीडियो को दीजिए जिससे कि आपका C T E T का जो एग्ज़ाम है वो अच्छे से निकल जाए। देखो पॉजिटिव टैग वर्ड्स, ठीक। अब हम इसमें बात करेंगे, जैसा पहला ये टैग वर्ड दिया है कि भाई सर्वांगीण विकास, जैसे ही चार चार ऑप्शन में सर्वांगीण विकास की बात होगी तो समझो ये पॉजिटिव टैग वर्ड है, यही वाला ऑप्शन सही होगा। इसी प्रकार अगला जो टैग वर्ड है हमारा वो है करके सीखना। क्या है? करके सीखना और हस्तपरक अनुभव। किसी भी चारों विकल्प में करके सीखना आ जाए या हस्तपरक अनुभव आ जाए तो ये वाला ही ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट टैग वर्ड की वर्ड की तरफ चलते हैं। देखो अगला है सम्मान, लगाव और प्रोत्साहन। तो चाहे चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन में सम्मान की बात हो या लगाव की बात हो या प्रोत्साहन की बात हो, अगर ये तीनों में से कुछ भी चारों ऑप्शन में दिख जाए तो वो वाला ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही होगा। नेक्स्ट टैग वर्ड है हमारा जिज्ञासा रचनावाद। ठीक है, चारों ऑप्शन में से चाहे जिज्ञासावाद दिख जाए या फिर रचनावाद, तो समझो वही ऑप्शन चारों में से सही होगा। ये पॉजिटिव वाले टैग वर्ड्स हम आपको बता रहे हैं। इसके बाद अपने चलेंगे निगेटिव की तरफ। ठीक है, तो अभी सही सही वाले आप समझ लीजिए। इसके बाद बाल केंद्रित, चार ऑप्शन है और चार ऑप्शन में बाल केंद्रित शिक्षा की बात हो रही है तो समझो वो एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, इसी प्रकार नेक्स्ट है वो है व्यवहारिक कुशलता। अगर चार ऑप्शन में से व्यवहारिक कुशलता कहीं दिख रही है आपको तो समझो हंड्रेड परसेंट ये भी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, व्यवहारिक कुशलता। ये पॉजिटिव टैग वर्ड्स है। तो चलते हैं नेक्स्ट आगे की ओर। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करिए और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कीजिए। देखो नेक्स्ट है वो है वास्तविक दैनिक जीवन से जोड़ना। चाहे चार ऑप्शन में से वास्तविकता की बात हो या फिर दैनिक जीवन से जोड़ने की बात हो, अगर इनमें से कुछ भी टैग वर्ड्स आपको चार ऑप्शन में दिख रहा है तो समझो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट है लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक प्रजातांत्रिक वातावरण। अगर चार ऑप्शन में से लोकतांत्रिक की बात हो कहीं पे दिखे या प्रजातांत्रिक वातावरण दिखे तो वो ऑप्शन हंड्रेड परसेंट क्या होगा, सही होगा। अगला टैग वर्ड हमारा है समावेशी कक्षा।
समावेशी शिक्षा शिक्षा समावेशी कक्षा और शिक्षा, चाहे समावेशी कक्षा कक्षा की बात हो या शिक्षा देने की बात हो, ये अगर टैग वर्ड देखें चारों ऑप्शन में से तो ये ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही होगा। नेक्स्ट है आपका वो है दृश्य और श्रव्य सामग्री। अगर चार ऑप्शन में से ये वाला टैग वर्ड्स आपको दिख जाए कि दृश्य और श्रव्य सामग्री की बात की गई है तो हंड्रेड परसेंट ये वाला ऑप्शन है वो आपका सही होगा। ठीक है, वीडियो आपको पसंद आ रही है, जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करिए और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर भी कीजिए। नेक्स्ट देखिए संसाधन। अगर चार ऑप्शन में एक ऑप्शन संसाधन की बात कर रहा है तो वो ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही है। नेक्स्ट है इसमें संवेदनशीलता। इसी प्रकार से चार ऑप्शन में एक ऑप्शन में संवेदनशीलता है तो समझो ये भी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है अवसर देना। हाँ बिल्कुल सही बात है, बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा क्या देना है, अवसर देना है। अगर चार ऑप्शन में किसी भी ऑप्शन में अवसर देने की बात कही गई है तो वो ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही होगा। नेक्स्ट है चर्चा में शामिल करना। ठीक, अगर चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक ऑप्शन में चर्चा में शामिल करने की बात कही गई है तो समझ लो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा एक सौ एक परसेंट। ये कुछ पॉजिटिव टैग वर्ड्स थे। ठीक है, आगे भी हैं, आप आराम से वीडियो को समझिए, वीडियो को समझिए, आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी इस वीडियो को। और आपको बताना चाहूँगा, देखिए जिस दिन आप CTET का एग्ज़ाम देने जाओ ना, तो एग्ज़ाम से आप दो घंटे पहले इस वीडियो को देख लेना। एग्जाम से दो घंटे पहले इस वीडियो को देख के जाना, आपको पेडागोजी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, सारे क्वेश्चन पेडागोजी के आपके सही हो जाएंगे। तो एग्ज़ाम होने से आपको कितने दो घंटे पहले देखने हैं। ठीक है, एग्ज़ाम हॉल में जैसे ही आप जाओ तो उससे दो घंटे पहले इस वीडियो को पूरे कंप्लीट करके देख के जाना। ठीक, अगला जो हमारा टैग वर्ड है वो है अर्थपूर्ण। चार ऑप्शन में से अगर अर्थपूर्ण की बात कर रहा है, कोई भी ऑप्शन बात कर रहा है तो वो हंड्रेड परसेंट सही होगा। नेक्स्ट है भावपूर्ण। अगर चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन भावपूर्ण की बात कर रहा है तो वो भी ऑप्शन हमारा सही होगा। अगला जो टैग वर्ड है वो है चित्र भ्रमण। अगर चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चित्र भ्रमण की बात कर रहा है तो वो भी हमारा ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा। अगला जो टैग वर्ड है वो है कारण का पता लगाना। अगर चार ऑप्शन दिए हैं, एक ऑप्शन कारण का पता लगा रहा है, बच्चे के कारण का पता लगा रहा है, तो समझो वो भी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही है। नेक्स्ट है विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग। अगर चार ऑप्शन पूछ रहा है, चार ऑप्शन में विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग की बात हो रही है तो समझो ये भी question hundred percent option hundred percent सही होगा। नेक्स्ट, अगले टैग वर्ड्स की ओर चलते हैं।
अगला जो हमारा टैग वर्ड है वो है समता यानी इक्वलिटी। अगर समता की बात कर रहा है, जैसे चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में एक ऑप्शन समता यानी इक्वलिटी की बात कर रहा है तो वो वाला भी हमारा हंड्रेड परसेंट को ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है समालोचना चिंतन। तो जो समालोचना चिंतन है ये भी पॉजिटिव टैग वर्ड्स है। अगर चार ऑप्शन में से समालोचना चिंतन दिखाई दे तो आपको ये भी हंड्रेड परसेंट आंसर ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है एम्पैथी। एम्पैथी आपको इंग्लिश में देखना है। अगर आपको चारों ऑप्शन में से एम्पैथी की बात की गई है तो एम्पैथी वाला भी ऑप्शन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होगा। नेक्स्ट है फॉर्मेटिव असेसमेंट। जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है वो भी हंड्रेड परसेंट सही है, ये बिल्कुल राइट है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में फॉर्मेटिव असेसमेंट एक ऑप्शन में आ रहा है या उसका यूज हो रहा है कहीं पे भी, तो भी ये वाला भी बिल्कुल सही है। तो आप देख रहे हैं Y P education trick channel. Video को लाइक करिए और वीडियो की लिंक को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिए। ये अब तक जितने भी मैंने टैग वर्ड्स बताए हैं ये पॉजिटिव टैग वर्ड्स हैं। अब अपने लोग चलते हैं नेगेटिव टैग वर्ड्स की ओर। जिन टैग वर्ड्स को देखकर ही आप पता कर सकते हो कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता, तो उन टैग वर्ड्स को हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए चलते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए आपके सामने आ गए नेगेटिव टैग वर्ड्स। ठीक, इन नेगेटिव टैग वर्ड्स को समझिए आप। देखो सबसे पहली लाइन में की बात कर रहे हैं, जिस क्वेश्चन में केवल, मात्र, सिर्फ, ही, ओनली, इन चारों में से कोई भी टैग वर्ड दिखे तो वो समझो ऑप्शन क्या है, गलत है, नेगेटिव है। ठीक है, नेगेटिव का आंसर नेगेटिव होगा, ध्यान रखना है आपको। नेगेटिव का आंसर नेगेटिव होगा और पॉजिटिव का आंसर पॉजिटिव होगा। ठीक है, तो आपका क्या है, रॉन्ग है, नेगेटिव है, ये आंसर नहीं होता, नहीं हो सकता। अगर क्वेश्चन ही नेगेटिव पूछ रहा है तो सही हो जाएगा। नेक्स्ट टैग वर्ड समझो, देखो रटना, बच्चे को रटाना नहीं है, याद कराना भी नहीं है और कंटेस्ट कराना भी नहीं होता। इसलिए ये तीनों टैग वर्ड क्या हैं, गलत हैं। चाहे तीनों में से कोई भी क्वेश्चन में देखे तो डायरेक्टली आप बता सकते हो कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता। रटना रटना नहीं है, रटाना नहीं है, याद कराना नहीं है और कंटेस्ट करना भी नहीं है। नेक्स्ट है थर्ड ऑप्शन, ये थर्ड टैग वर्ड में देखिए तीसरी लाइन में दंड, कोई भी दंड की बात हो तो वो ऑप्शन नहीं हो सकता। सजा की बात हो वो भी ऑप्शन नहीं हो सकता। समस्या की बात हो वो भी ऑप्शन नहीं होगा। बोझ और हतोत्साहित, इनमें से कुछ भी शब्द आपको दिख जाए तो समझ लेना ये ऑप्शन सही नहीं है। नेक्स्ट है पुस्तक केंद्रित और शिक्षक केंद्रित। जिस जिस ऑप्शन में पुस्तक केंद्रित की बात की गई है, केंद्रित की बात की गई है या शिक्षक केंद्रित की बात की गई है तो वो भी आंसर जो है वो सही ऑप्शन नहीं होगा।
नेक्स्ट है खाली स्लेट और कोरी पट्टियाँ। अगर खाली स्लेट की बात की गई है, कोरी पट्टियों की बात की गई है, वो भी ऑप्शन है निगेटिव है आपका। नेक्स्ट है लैंगिक असमानता, जहां लैंगिक असमानता की बात की गई है वो भी समझो आपका जो ऑप्शन है वो कैसा है, निगेटिव है। नेक्स्ट है बच्चों के विचार, मातृभाषा और त्रुटियों को महत्व ना देना। इन तीनों में से कुछ भी टैग वर्ड दिख रहा है तो समझो ये भी आपका क्या है, निगेटिव टैग वर्ड्स है। नेक्स्ट है निष्क्रिय, अगर बच्चा निष्क्रिय है तो उसकी उपेक्षा की जा रही है तो अगर निष्क्रिय आ जाए चार ऑप्शन में से या उपेक्षा आ जाए चारों ऑप्शन में से तो समझो ये निगेटिव टैग वर्ड हैं, ये आंसर नहीं हो सकते। चलते हैं आगे की ओर, आगे समझिए आप, अब यहाँ पे समझो आप, ठीक है। नेक्स्ट है रोजगार, रोजगार, व्यावसायिक, उच्च ग्रेड की शिक्षा। अगर इनमें से कोई भी टैग वर्ड आपको दिख रहा है चार ऑप्शन ऑप्शन में से, चार विकल्पों में से, तो समझो आपका रॉन्ग है, वो आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट है तकनीकी वैज्ञानिक शब्दावली। अगर तकनीकी और वैज्ञानिक शब्दावली की बात की गई है तो वो भी आपका ऑप्शन नहीं हो सकता, ये निगेटिव टैग वर्ड चल रहे हैं। मैंने बता दिया निगेटिव का आंसर निगेटिव और पॉजिटिव का आंसर पॉजिटिव। नेक्स्ट है जिस ऑप्शन में सीमित दिखे तो सीमित भी क्या है, निगेटिव है, सीमित वाला भी ऑप्शन नहीं होगा। किसी को ऑप्शन में आपको चारों ऑप्शन में से व्याख्या दिखे तो व्याख्या नहीं करनी, ये भी निगेटिव होगा। आपको वर्णन भी नहीं करना, चार ऑप्शन में अगर किसी भी ऑप्शन में वर्णन करना आ जाए तो वो भी क्या होगा, निगेटिव टैग वर्ड होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। नेक्स्ट है परामर्श और त्रुटियां। जिस ऑप्शन किसी भी ऑप्शन में परामर्श की बात की गई है या त्रुटियों की बात की गई है तो ये भी कैसा है आपका निगेटिव टैग वर्ड है। नेक्स्ट है भ्रांतियाँ। चारों ऑप्शन में से कहीं किसी भी ऑप्शन में भ्रांतियाँ आ जाए तो ये भी आपका निगेटिव टैग वर्ड है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। नेक्स्ट है मानकीकृत। अगर किसी चारों ऑप्शन में से मानकीकृत आ जाए तो समझो ये भी निगेटिव टैग वर्ड्स नहीं होता, नहीं निगेटिव टैग वर्ड्स है, इस ये भी किसी भी ऑप्शन का बिल्कुल राइट आंसर नहीं होगा। कैसा होगा, निगेटिव, मानकीकृत निगेटिव टैग वर्ड्स है। नेक्स्ट है कठोर। तो भैया कठोर की जहां चारों ऑप्शन में बात कर चले तो तुरंत समझ जाना ये निगेटिव टैग वर्ड्स है। नेक्स्ट है भेदन और अभ्यास। चारों ऑप्शन में कहीं पे भी भेदन और अभ्यास दिख जाए तो भी समझ जाना आप ये क्या है, निगेटिव टैग वर्ड्स है। ठीक है, देखिए CTET की जितने भी पीडा पीडागोजी के जितने भी टैग वर्ड्स आज तक यूज हुए हैं, मैंने सभी टैग वर्ड्स को इस वीडियो में शामिल किया है। आप एग्जाम से दो घंटे पहले वीडियो को देख के जाना, पेडागोजी को हंड्रेड परसेंट आप करके आओगे, ये गारंटी है। इस वीडियो को पूरा समझो, दो बार वीडियो को देख लो, माइंड में आपके हमेशा हमेशा के लिए सेट हो जाएंगे। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, आगे समझते हैं और भी टैग वर्ड्स हैं उनके भी बारे में। ठीक, ये देखिए और भी आपके टैग वर्ड्स हैं, इनको समझते हैं। देखो अगला है जो आपका वो भेदन और अभ्यास मैंने बता दिया आपको। नेक्स्ट है पृथक्करण और नामांकित। चार ऑप्शन में से किसी में भी पृथक्करण की बात की गई हो और नामांकित की बात की गई हो, वो भी टैग वर्ड्स क्या होगा, निगेटिव होगा। नेक्स्ट है सहानुभूति, ठीक है, सिंपैथी, ये सहानुभूति वाला भी जो टैग वर्ड है वो कैसा है, निगेटिव है, ये आंसर नहीं हो सकता। नेक्स्ट है असंदर्भित, ये जो असंदर्भित है ये भी निगेटिव है। चार ऑप्शन में से कहीं पे भी असंदर्भित मिल जाए तो ये आंसर नहीं हो सकता। मैंने कहा पॉजिटिव का आंसर पॉजिटिव होता है, निगेटिव का आंसर निगेटिव होता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कलन विधि, तो कलन विधि भी निगेटिव है, ये भी आपको दिखाना ध्यान रखना, ये भी आंसर नहीं हो सकता। ठीक, नेक्स्ट आगे की ओर चलते हैं, अगला देखते हैं क्या है। अगला है आपका सुमेटिव असेसमेंट, ठीक है, तो ये भी आपका नेगेटिव टैग वर्ड है। ठीक, क्या है, नेगेटिव टैग वर्ड है, इस ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता, चार ऑप्शन में किसी में भी आ जाए तो। ये सी टी ई टी के अब तक के जितने भी टैग वर्ड्स सभी एग्जामों में दस साल तक के एग्जामों में आए हुए टैग वर्ड्स हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, इनकी सहायता से आप CTET में एक सौ चालीस प्लस भी ला सकते हैं। एक सौ चालीस प्लस ज़्यादा भी ज़्यादा का भी स्कोर आप कर सकते हैं अगर आपका कॉन्सेप्ट बेस वाला जो आपका है, कॉन्सेप्ट बेस्ड जो क्वेश्चन आते हैं, हर मतलब पूरे कंप्लीट पेपर की बात करें तो पचहत्तर मार्क्स का जो पचहत्तर मार्क्स का वो आ रहा है, वो अगर आपका क्लियर है तब तब आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। तो नीचे कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और वीडियो की लिंक को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।